उधारी वापस लेने के लिए मोहन धूप में पसीना बहा रहा है, पर सिर्फ तारीख पे तारीख पा रहा है और एसी में बैठा रोहन पैसे ऑनलाइन पा रहा है। कैसे? KhataBook, डिजिटल इंडिया का डिजिटल खाता, मुफ्त, सुरक्षित और आसान।
नमस्ते, मेरा नाम सौरभ है और आप देख रहे हैं The Lallantop. नागरिकता संशोधन एक्ट यानी CAA, इसके विरोध में देश के कई हिस्सों में प्रदर्शन हो रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी बवाल हो रखा है। इन्हीं बवालों के बीच ट्विटर और फेसबुक पर कई सारे पोल भी चल रहे हैं। ये जानने की कोशिश की जा रही है कि देश की जनता का मूड क्या है, लेकिन इन पोल्स में से कुछ पोल्स ऐसे हैं जिन्हें समय सीमा के पहले ही डिलीट भी कर दिया गया है। ऐसा ही एक डिलीट हुआ पोल था isha foundation का। एक व्यक्ति है जिनका नाम Jaggi Vasudev है, Sadhguru के नाम से जाने जाते हैं। इनकी संस्था का नाम ही isha foundation है। इस फाउंडेशन ने 30 दिसंबर 2019 के दिन दोपहर करीब दो बजकर बीस मिनट पर एक पोल शुरू किया। सवाल किया था, क्या CAA और NRC के खिलाफ हो रहे प्रदर्शन सही हैं? इसके साथ ही CAA और NRC पर Sadhguru की राय वाला एक यूट्यूब वीडियो का लिंक भी शेयर किया। पोल 31 दिसंबर की सुबह ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर खत्म होने वाला था। हालांकि इस ट्वीट को पोल की समय सीमा खत्म होने के पहले ही डिलीट कर दिया गया। कुछ लोगों ने इस ट्वीट का स्क्रीनशॉट भी ले लिया था, जो इस वक्त ट्विटर पर जमकर शेयर हो रहा है, वायरल हो रखा है। इस स्क्रीनशॉट में दिख रहा है कि बासठ फीसदी लोग CAA NRC के खिलाफ हो रहे विरोध प्रदर्शन के सपोर्ट में हैं, तो वहीं अड़तीस फीसदी लोग इसके खिलाफ हैं। अब लोग यही स्क्रीनशॉट शेयर करके कह रहे हैं कि isha foundation अपनी हार बर्दाश्त नहीं कर सकता था, इसलिए पोल डिलीट कर दिया। हमने फाउंडेशन के वॉलंटियर सुमित से बात की, उनसे समय से पहले पोल डिलीट करने का कारण पूछा तो उन्होंने कहा सोशल मीडिया टीम ने डिलीट किया होगा, हो सकता है कि उन्हें आइडिया हो गया होगा, हो सकता है कि जो रिजल्ट उन्हें शेयर करना होगा इसलिए उसका विश्लेषण करने के लिए उन्होंने ऐसा किया हो। isha foundation की सोशल मीडिया टीम से हमारी बात नहीं हो सकी। एक और बात, पीएम नरेंद्र मोदी ने भी ट्विटर पर Sadhguru का वो वीडियो शेयर किया था जिसमें उन्होंने CAA और NRC को लेकर अपनी राय रखी थी। इसी तरह का एक और पोल एक एंकर ने भी चलाया। फेसबुक और ट्विटर पर उन्होंने पूछा, साल के अंत में एक नई शुरुआत करते हैं, विचारों के ठेकेदारों को हटाते हैं, स्वयंभू प्रवक्ताओं को हटाकर भारत को अपने मन की बात कहने दो। मैं इस मुद्दे पर एक साप्ताहिक क्विज शुरू कर रहा हूं, क्या आप CAA को सपोर्ट करते हैं? इन एंकर के पोल के अभी तक नतीजों के मुताबिक जनता ये बोल रही है, फेसबुक पर छत्तीस फीसदी लोगों ने बिल को सपोर्ट किया है, वहीं चौंसठ फीसदी लोगों ने विरोध किया। ट्विटर पर इक्यावन पॉइंट एक फीसदी लोगों ने बिल के सपोर्ट बिल को सपोर्ट किया, वहीं अड़तालीस पॉइंट नौ फीसदी लोगों ने विरोध। एंकर का पोस्ट अभी डिलीट नहीं हुआ है। इसी तरह का पोल एक मीडिया हाउस ने भी शुरू किया। सवाल किया, क्या CAA का विरोध वोट बैंक की राजनीति का नतीजा है? ट्विटर पर अभी तक इक्यावन पॉइंट दो फीसदी लोगों ने नहीं में जवाब दिया है, वहीं सैंतालीस फीसदी लोगों ने कहा हाँ। ये पोल भी डिलीट अभी तक नहीं हुआ है, अच्छी बात है। एक और पोल समय से पहले मगर डिलीट हुआ है। एक दूसरे न्यूज चैनल ने मोदी सरकार के कामकाज पर पोल शुरू किया था। पूछा था, मोदी 2.0 के कामकाज से आप कितने खुश हैं? ट्वीट समय से पहले डिलीट हो गया, लेकिन लोगों ने तब तक स्क्रीनशॉट ले लिए थे, समझदार लोग, जिसके मुताबिक इस सवाल के जवाब पर अड़तीस फीसदी लोगों ने हाँ में जवाब दिया और बासठ फीसदी लोगों ने नहीं में। अब पता नहीं ये पोल करने से फायदा क्या होता है, पर इतना जरूर समझ आ रहा है कि रिजल्ट अपने मन का नहीं आए तो पोल ही डिलीट कर मारो। बड़ी मुसीबत है लोगों के साथ, सबको अपने मन का सुनना है, सबको तारीफ सुननी है। अरे भाई, विरोध भी जरूरी है, यही विरोध हमें एक सशक्त लोकतंत्र बनाता है। आपका इन पोल्स पर क्या सोचना है, खासतौर पर इनके डिलीट करने पर, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बाकी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये स्टोरी आपके लिए लिखी थी लालिमा ने। शुक्रिया।